हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम discuss करेंगे kaksha 10 विषय vigyan का जो चैप्टर है विद्युत धारा, उसको आज हम discuss करेंगे। हम पहला पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं। पहले पार्ट में हमने क्या-क्या discuss किया था? विद्युत धारा, विद्युत विभव, विद्युत विभवांतर, इन तीन चीज़ों को हमने डीपली अच्छे से discuss किया था। आज हम उसके आगे चलेंगे, आगे पढ़ेंगे ओम का नियम, ठीक है बच्चों, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता किसे कहते हैं। तो ओम का नियम स्टार्ट करने से पहले हमें थोड़ा सा बेसिक सा जान लेना पड़ेगा कि विद्युत परिपथ में हम कुछ उपयोगी उपकरण जो लेते हैं ना, उनके संकेत कैसे होते हैं। बच्चों ये संकेत याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे छह संकेत है, वो छह संकेत हमें याद रखना है। पहला जो आपको याद रखना है वो विद्युत सेल या बैटरी का। तो बच्चों बैटरी का संकेत यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा। बैटरी किस तरह दर्शाएंगे, एक बड़ी लाइन खींचेंगे, एक छोटी लाइन खींचेंगे और इस तरह से बना लेंगे। बड़ी लाइन के पास में प्लस लिखेंगे, छोटी लाइन के पास में माइनस लिखेंगे। ये हो गई बैटरी। दूसरा जो आपका उपकरण है वो क्या होता है हमारे पास में, प्लग कुंजी या जिसको हम स्विच ही बोलते हैं। तो स्विच के लिए आप क्या करोगे, एक लाइन खींचोगे, यहाँ पे आप ब्रैकेट लगाओगे, इस तरह से करोगे, बीच में डॉट लगाओगे। बच्चों ध्यान रखना, कुंजी किस तरह से लगाती हैं, जो बीच में डॉट लगा हुआ ना, आप इसके अंदर एक कुंजी लगा देते हो तो ये सर्किट के अंदर है ना करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है। और जैसे हम कुंजी को निकाल देते हैं तो ये ओपन सर्किट हो जाता है, मतलब खुला परिपथ हो जाता है। और खुला परिपथ होने पर परिपथ में धारा का प्रवाह नहीं होता, इसलिए हम कुंजी काम में लेते हैं। तो आपने पता लगाया होगा कुंजी क्यों काम में लेते हैं, परिपथ में धारा को जोड़ने या तोड़ने के लिए काम में लेते हैं, धारा प्रवाह को कंट्रोल करने के लिए हम काम में लेते हैं। नेक्स्ट जो तीसरा उपकरण है बच्चों, उसको क्या बोलते हैं, परिवर्ती प्रतिरोध या धारा नियंत्रक। नाम से पता लग रहा होगा धारा नियंत्रक। धारा नियंत्रक का मतलब इससे धारा नियंत्रित की जाती है। और इसका संकेत आपको नजर आ रहा होगा। इस तरह से हम प्रतिरोध बनाएंगे और प्रतिरोध के ऊपर इस तरह से एक लाइन बना के एक लाइन इस तरह से कर लेंगे। ये जो आपको ऊपर लाइन दिखा रही है ना बच्चों, ये आपकी है ना, इस प्रतिरोध के ऊपर आप स्लाइड कर सकते हो, इसके ऊपर चला सकते हो, इसलिए इसका नाम है परि-, प्रतिवर्ती, परिवर्ती प्रतिरोध। परिवर्ती का मतलब क्या होता है बच्चों, जैसे ही आप इस लाइन को इसके ऊपर खिसकाते हो तो इस प्रतिरोध का मान बदल जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं धारा नियंत्रण। और आप जानते हो जब प्रतिरोध का मान कम ज़्यादा होता है तो धारा भी उसके अनुसार कम ज़्यादा होती है। नेक्स्ट जो आपका उपकरण है बच्चों चौथे नंबर का, वो क्या है, वोल्ट मीटर। और वोल्ट मीटर का संकेत आपको यहाँ नजर आ रहा होगा। पांचवें नंबर का जो उपकरण है वो है एमीटर। एमीटर का भी संकेत आपको नजर आ रहा होगा। बस इस तरह से बीच में ए लिखना है, वोल्ट मीटर के अंदर बीच में वी लिखना है। फिर आता है विद्युत बल्ब या जिसे लोड प्रतिरोध भी कहते हैं। विद्युत प्रतिरोध को और क्या कहेंगे बच्चों, लोड प्रतिरोध। तो लोड प्रतिरोध का जो संकेत है बच्चों कुछ इस तरह से बनाना है हमें, ठीक है। लोड प्रतिरोध का हमें संकेत कुछ इस तरह से बनाना है, ठीक है। विद्युत बल्ब और लोड प्रतिरोध का संकेत भी आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं ohm's law की तरफ, या ओम का नियम किससे कहते हैं। तो बच्चों देखो ओम का नियम क्या है, इसको ढंग से समझ लेना अच्छी तरह से। अगर ओम का नियम समझ में आ गया तो विद्युत प्रतिरोध और प्रतिरोधकता बहुत अच्छे समझ में आ जाएगी। तो ओम के नियम के अनुसार बच्चों क्या होता है, किसी भी चालक के सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। बच्चों कैसे, मान लो आपने एक चालक ले लिया ये, जिसकी लंबाई हमने कितनी ले ली, एल ले ली, ठीक है, कुछ भी आप लंबाई ले सकते हो। तो जैसे आप इसको किसी बैटरी से, जैसे मान लो किसी बैटरी से जोड़ दिए, इस बैटरी का मान है वी वोल्ट, तो यहाँ पे इस चालक के सिरों पे जो वी वोल्ट विभवांतर उत्पन्न होगा वो बच्चों किसके समानुपाती होगा, इसमें प्रवाहित धारा, इसमें प्रवाहित धारा, कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, आई धारा प्रवाहित हो रही है। तो इस चालक के सिरों पर उत्पन्न जो विभवांतर, ये जो वी विभवांतर है, ये किसके समानुपाती होता है, उस चालक में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। लेकिन शर्त क्या है बच्चों, वो शर्तें याद रखनी है। यदि चालक की भौतिक अवस्थाएं, भौतिक अवस्थाएं का मतलब ताप, लंबाई, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आदि नियत रहने चाहिए। नियत का मतलब बदलने नहीं चाहिए, चालक जिस लंबाई का उसी लंबाई का रहना चाहिए, चालक जितना मोटा है उतना ही मोटा रहना चाहिए। अनुप्रस्थ काट क्षेत्र बच्चों किसको कहते हैं मैं बताता हूँ। आप जब किसी चालक तार को लेते हो तो आपने देखा होगा हम चालक तार के बिल्कुल सामने से, जैसे कि चालक तार को बीचों बीच आप काटते हो तो आपने देखा होगा एक यहाँ पे एक सर्कल सा बनता है, एक वृत्त सा बनता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल। ये आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पे, ये अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल हो गया, जिसका क्षेत्रफल कितना रहेगा, पाई आर स्क्वायर. कब, जब आपका चालक तार कैसा हो, बेलनाकार हो। जब बेलनाकार हो तो आगे वाला जो हिस्सा है बच्चों कैसा दिखाई देगा, वृत्ताकार दिखाई देगा, और वृत्त का आपका क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर. तब हमारा अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. तो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल समझ में आ गया होगा। अनुप्रस्थ काट क्षेत्र पूरा तार का क्षेत्रफल नहीं होता, ये जो सामने आपको नजर आ रहा है ना, इसको बोलते हैं अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल। नेक्स्ट जो आपका है ताप। अभी ताप मान लो 25 डिग्री सेंटीग्रेड, तो वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड ही होना चाहिए। अब आप बार बार उस तार के ऊपर है ना बच्चों अलग अलग विभवांतर लगा लगा के देख लो तो धारा का मान भी उसी तरह से आएगा। मान लो आपने 5 वोल्ट की बैटरी लगाई, मान लो करंट 5 एम्पियर आ गई। आपने 10 वोल्ट की बैटरी लगाई इस चालक तार पे तो आपको करंट कितनी मिल गई, 10 एम्पियर। आपने 15 वोल्ट की बैटरी लगाई तो बच्चों करंट भी कितनी मिल जाएगी, 15 एम्पियर। इस तरह से मतलब दोनों का अनुपात हमेशा क्या रहेगा, नियत रहेगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी चालक के सिरों के मध्य उत्पन्न जो विभवांतर है उस चालक में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। लेकिन शर्तें क्या है, उस चालक की जो भौतिक अवस्थाएं हैं, ताप, लंबाई, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, ये सभी क्या होने चाहिए, स्थिर अर्थात नियत रहने चाहिए। तो इससे क्या मिला हमें कि V समानुपाती अर्थात विभवांतर समानुपाती I। और जैसे ही हम समानुपाती का साइन हटाते हैं तो बच्चों ध्यान रखना एक स्थिरांक आता है, तो यहाँ पे वो स्थिरांक आया R, और इसी को हम क्या बोलते हैं, चालक का प्रतिरोध। बच्चों यहाँ पे जो आर स्थिरांक आया है वो क्या है, यहाँ पे चालक का प्रतिरोध। यहाँ आर एक स्थिरांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहते हैं। तो बच्चों यहाँ से आर बराबर क्या आ रहा है, वी के नीचे आप इस आई को नीचे ले जाओ तो आर बराबर क्या हो गया, वी बटे आई, वी बटे आई। तो इसका मतलब पता लग गया होगा कि चालक का जो प्रतिरोध होता है वो किसका अनुपात होता है, विभवांतर बटे धारा। और विभवांतर को हमेशा किसमें मापते हैं, वोल्ट में। हम पहले वाला जो पार्ट फर्स्ट था उसमें बताया था ना, किसी भी चालक का जो विद्युत विभव या विभवांतर होता है उसको हमेशा किसमें मापा जाता है, वोल्ट में। और धारा को किसमें मापते हैं हमेशा, एम्पियर में। तो वोल्ट बटे एम्पियर, बच्चों वोल्ट बटे एम्पियर, प्रतिरोध बराबर क्या हो गया, वोल्ट बटे एम्पियर। और इसी को बोलते हैं बच्चों क्या, ओम।
वोल्ट बटे एम्पियर जो अनुपात है बच्चों उसको क्या बोला जाता है, ओम। तो आज के बाद आपको पता लग गया होगा प्रतिरोध का मात्रा क्या होता है, ओम। बच्चों याद रखना, प्रतिरोध को किसमें मापेंगे, हमेशा ओम में मापेंगे। प्रतिरोध को किसमें मापा जाएगा, ओम के अंदर मापा जाएगा। तो ओम का नियम बच्चों से समझ में आ गया कि किसी भी चालक के सिरों के मध्य जो उत्पन्न विभवांतर है वो उस चालक में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। लेकिन शर्तें क्या है कि उस चालक की जो भौतिक अवस्थाएं हैं, ताप, लंबाई तथा अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, ये क्या होने चाहिए, नियत होने चाहिए। जैसे ही हमने ये सब चीज़ पढ़ ली तो स्टेटमेंट क्या आ गया हमारे पास में, वी समानुपाती आई। जैसे ही समानुपाती का चिन्ह हटाया जाता है तो एक नियतांक आता है और वो नियतांक क्या हो गया, आर। अब बच्चों यहाँ मैंने खुद ही बोला नियतांक, इसका मतलब ये कभी नहीं बदलेगा। ये जो प्रतिरोध है बच्चों ये नहीं बदलेगा। कब नहीं बदलेगा, जब आप इन तीन चीज़ों को नहीं बदलोगे, ना आप ताप बदलोगे, ना आप लंबाई बदलोगे, ना आप अनुप्रस्थ काट क्षेत्र बदलोगे, तो उस चालक का प्रतिरोध हमेशा नियत रहेगा। यदि ताप बदल गया तो प्रतिरोध भी बदल जाएगा, यदि आपने लंबाई चेंज कर दी तो प्रतिरोध बदल जाएगा, यदि आपने अनुप्रस्थ काट क्षेत्र बदल दिया तो बच्चों प्रतिरोध बदल जाएगा। अगर आपने तीनों चीज़ नहीं बदली तो उस चालक का प्रतिरोध हमेशा नियत रहता है। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं कि सर एक ओम की परिभाषा क्या होएगी। बच्चों अभी हमारे पास में आर बराबर क्या आया था, वी बटे आई। इसका मतलब यदि हम किसी चालक के सिरों पर एक वोल्ट की बैटरी लगा दी या उस चालक के सिरों पर एक वोल्ट का विभवांतर उत्पन्न हो जाए और उस चालक में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो जाए तो बच्चों एक बटे एक क्या हो गया, एक, और वोल्ट बटे एम्पियर क्या होता है, ओम। तो देखो बच्चों आर बराबर एक ओम आ गया। इसका मतलब परिभाषा क्या हो गई कि किसी चालक में एक एम्पियर धारा प्रवाहित करने पर यदि उस चालक के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर कितना हो, एक वोल्ट हो, तो उस चालक तार का प्रतिरोध कितना कहलाता है, एक ओम कहलाता है। यहाँ जैसा मैंने समझा है एज इट इज ऐसे ही करना है। यदि हम किसी चालक में एक एम्पियर धारा प्रवाहित करते हैं और उस चालक में कितना विभवांतर उत्पन्न हो, एक वोल्ट का विभवांतर उत्पन्न हो, तो उस चालक तार का प्रतिरोध कितना होएगा बच्चों, एक ओम होता है। समझ में आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब आता है कि ओम के नियम का सत्यापन करना है बच्चों प्रयोग द्वारा, समझने के लिए कि ये बात सही है कि गलत है। ठीक है बच्चों, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक चित्र से समझना पड़ेगा बच्चों। हम यहाँ एक बैटरी लेंगे, इस बैटरी के श्रेणी क्रम में देखो बच्चों यहाँ पे हमने क्या लगा दिया, एमीटर। एमीटर क्या काम करता है, परिपथ में बहने वाली धारा का मापन करता है, और इसे हमेशा किसमें लगाया जाता है, परिपथ में श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। और इस एमीटर के ही श्रेणी क्रम में हमने क्या लगा दिया, देखो बच्चों P और Q यहाँ पे बिंदु नजर आ रहे होंगे, इसके बीच में आपने एक प्रतिरोध लगा दिया R, या कोई चालक तार लगा दिया जिसका प्रतिरोध कितना है, R है। अब इस चालक के सिरों पर कितना विभवांतर उत्पन्न हुआ उसको मापने के लिए हम क्या करेंगे, इसके समांतर क्रम में एक वोल्ट मीटर लगाते हैं। बच्चों मैंने प्रीवियस लेक्चर के अंदर जो पहला वाला लेक्चर था, पहला वाला वीडियो था, पार्ट फर्स्ट था, उसमें मैंने आपको बताया था कि किसी भी दो बिंदुओं के बीच यदि हमें विभवांतर मापना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, वोल्ट मीटर। और वोल्ट मीटर को हमेशा कहाँ लगाया जाता है? जिसके सिरों के बीच, जिन दो बिंदुओं के बीच हमें विभवांतर मापना है उसके समांतर क्रम में लगाते हैं। तो P और Q बिंदुओं के बीच हमें विभवांतर मापना है तो इसके समांतर क्रम में क्या लगा दिया? वोल्ट मीटर। और ये आर एच क्या है आपका? धारा नियंत्रक है। इसी से हम क्या करेंगे? धारा को नियंत्रित करेंगे, कम ज़्यादा करेंगे। और ये आपकी क्या हो गई बच्चों? प्लग कुंजी हो गई, ठीक है। तो हमने क्या क्या लिया बच्चों यहाँ पे? बैटरी, एमीटर, वोल्ट मीटर, धारा नियंत्रक, प्लग कुंजी और हमारा चालक तार या प्रतिरोध, ठीक है। अब इसको लगाएंगे कैसे? जैसा मैंने बताया वैसे चित्र में, चित्र के अनुसार वोल्ट मीटर V, battery B, कुंजी के, धारा नियंत्रक आर एच, एमीटर ए, चालक तार पी क्यू या प्रतिरोध तार पी क्यू बोल दो, को जोड़ते हैं। और चित्र के अनुसार एमीटर को श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ते हैं। अब बच्चों हम करेंगे क्या, देखो चित्र याद रखना में, हम जैसे ही यहाँ पे कुंजी लगाते हैं तो इस परिपथ में से धारा बहने लग गई। वो धारा होते हुए देखो बच्चों कहाँ से होके गुजरेगी, चालक तार में से होके गुजरेगी। मान लो अभी मेरे पास में धारा कितनी आ गई, दो एम्पियर। बच्चों कितनी आ गई, दो एम्पियर। अभी मेरे पास में क्या आ रही है, धारा आ रही है, ठीक है। और इस चालक के सिरों पे जो विभवांतर है वो मैंने कितना बोल दिया, दो वोल्ट। बच्चों कितना आ गया, दो वोल्ट। अब मैं क्या करूंगा, इस धारा नियंत्रक से क्या करूंगा, धारा को नियंत्रित करूंगा। धारा को नियंत्रित कैसे करेंगे, इस आर एच से प्रतिरोध कम कर लेते हैं। जैसे ही प्रतिरोध कम करेंगे तो बच्चों इस पूरे परिपथ में धारा बढ़ेगी, ध्यान रखना क्या होगी, परिपथ में धारा का मान बढ़ेगा। तो जैसे ही मैं इस आर एच को इस तरह से, इसके ऊपर जो आपने देखा होगा तीर का निशान आ रहा है, इसको हम क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा कम कर लेते हैं, इस प्रतिरोध को थोड़ा सा इसको आगे की तरफ ले लेते हैं। जैसे हम आगे की तरफ लेंगे तो देखो बच्चों इतना सा पार्ट काम में आएगा, मतलब प्रतिरोध कम हो गया, प्रतिरोध कम हो गया। इस बार धारा मैंने बोल दिया कि इस पी क्यू में कितनी बह रही है, इस बार हमने बोल दिया कि चार एम्पियर धारा बह रही है। तो जैसे ही चार एम्पियर बह रही है तो मैंने बोल दिया कि इस बार इस पी क्यू के सिरों पर कितना विभवांतर आ गया, चार वोल्ट आ गया। तो बच्चों पहले ही हमारे पास में धारा कितनी थी, दो एम्पियर, तब हमारे पास विभवांतर कितना आया था, दो वोल्ट, ठीक है। दोनों का अनुपात देखो बच्चों कितना आ रहा है, एक। यहाँ पे भी दोनों का अनुपात कितना आ रहा है, एक। इसका मतलब इस चालक का जो प्रतिरोध है वो कितना हो गया बच्चों, एक ओम हो गया। तो हमने यहाँ प्रयोग कैसे किया, हम बार बार अलग अलग धाराओं के लिए इस पी क्यू या चालक तार पर अलग अलग विभवांतर को मापते हैं। मान लो आपने पहले धारा I one प्रवाहित करी तो विभव कितना मिला, वी वन. फिर बच्चों आपने धारा नियंत्रक को परिवर्तित किया, धारा आई टू प्रवाहित करी, आपका विभवांतर कितना मिला, वी टू. फिर एक और आपने तीसरी रीडिंग और ले, तीसरा पाठ्यांक और ले लिया, धारा कितनी प्रवाहित करी पूरे परिपथ में, I three. तब आपको बच्चों इस पी क्यू के सिरों पे या बिंदुओं पे कितना विभवांतर मिला, वी थ्री. अब जैसे ही बच्चों यहाँ पर हम वी वन बटे I one करते हैं, वी टू बटे आई टू करते हैं, वी थ्री बटे I three करते हैं, तो बच्चों हमेशा हमें आर की जो मान है, जो आर का मान है वो हमेशा नियत मिलेगा, क्योंकि हमने ना तो इस चालक पी क्यू की लंबाई को कम ज़्यादा किया है, ना ही इसका हमने अनुप्रस्थ काट क्षेत्र कम ज़्यादा किया है, और ना ही हमने जो वातावरण का तापमान है वो कम ज़्यादा किया है, हम बिल्कुल एक नियत तापमान पर ये पाठ्यांक ले रहे हैं, तो हमेशा वी बटे आई का अनुपात क्या मिल रहा है, नियत मिल रहा है। यही ओम का नियम। तो बच्चों दूसरे शब्दों में आप ये भी याद रख सकते हो कि ओम का नियम क्या है, वी बटे आई बराबर हमेशा क्या मिलेगा हमें, नियतांक मिलेगा। हमेशा क्या मिलेगा हमें, नियतांक, और उसी को हम क्या बोलते हैं, चालक का प्रतिरोध। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे आपको देख लो कैसे करना है हमें। चालक में भिन्न विभिन्न मान की धाराएं प्रवाहित कर एमीटर और वोल्ट मीटर का मान ज्ञात करते हैं। विभिन्न धाराओं से एमीटर से धाराएं मान ज्ञात कर लेंगे और वोल्ट मीटर से विभवांतर ज्ञात कर लेंगे। और विभवांतर और धाराओं के मध्य क्या खींचते हैं, फिर हम ग्राफ खींचते हैं। जैसे बच्चों हम ग्राफ खींचते हैं, मान लो आपने क्या कर दिया, यहाँ तो विभवांतर ले लिया और यहाँ धारा ले ली, एक्स एक्सिस पे तो विभवांतर ले लिया और वाई एक्सिस पे धारा ले ली, तो आपका ग्राफ हमेशा क्या रहेगा बच्चों, सीधी लाइन आएगी। और सीधी लाइन क्या कहती है बच्चों, ध्यान रखना, सीधी लाइन का मतलब क्या हो गया, ढाल। और ढाल क्या होता है, हमेशा वी बटे आई ले लो या आई बटे वी ले लो, वो हमेशा आपको क्या मिलेगा, नियत मिलेगा। हमेशा ढाल क्या मिलेगा, एक जो सीधी रेखा होती है उसका ढाल हमेशा क्या होता है, नियत होता है। और वो ढाल क्या कहना चाहता है बताया बच्चों, वो कहना चाहता है कि वी बटे आई का अनुपात हमेशा क्या रहेगा, नियत रहेगा। और वी बटा आई क्या होता है हमारा प्रतिरोध। इसका मतलब किसी चालक का प्रतिरोध नियत रहेगा कब, जब उस चालक की लंबाई, उस चालक का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल तथा ताप नियत रहता है। तो यहाँ पे देखो बच्चों ये लिखा हुआ है सरल रेखा प्राप्त होता है, इससे सिद्ध होता है कि चालक के सिरों के मध्य उत्पन्न विभवांतर प्रवाही धारा के समानुपाती होता है। यही ओम का नियम है, इसे सिद्ध हो गया। अब आता है बच्चों प्रतिरोध किसे कहते हैं। देखो बच्चों प्रतिरोध नाम से पता ना, जो अवरोध उत्पन्न करे, तो चालक में आवेश प्रवाह में उत्पन्न बाधा को ही हम बच्चों क्या कहते हैं, प्रतिरोध। इसका मतलब किसी चालक में आवेश प्रवाह में अगर अवरोध उत्पन्न हो रहा है तो हम बोलेंगे उस चालक का प्रतिरोध बहुत ज़्यादा है। यदि चालक में आवेश का प्रवाह आसानी से हो रहा है तो हम कहेंगे उस चालक का प्रतिरोध कम है। तो बच्चों समझ में आ गया होगा प्रतिरोध किसे कहते हैं। चालक में आवेश प्रवाह में उत्पन्न अवरोध को हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। और प्रतिरोध हमेशा क्या होता है बच्चों, चालकता का व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब जस्ट उल्टा, यदि चालकता ज़्यादा है तो प्रतिरोध कम है, यदि प्रतिरोध ज़्यादा है तो चालकता कम है। तो बच्चों ये चीज़ ध्यान रखना, व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती का मतलब होता है एक अगर ज़्यादा है तो दूसरा कम होएगा, मतलब हाँ कम होएगा, और एक कम है तो दूसरा ज़्यादा होएगा। अतः यदि किसी चालक का प्रतिरोध कम है तो उसकी चालकता अधिक होती है, और यदि किसी चालक का प्रतिरोध अधिक है तो उसकी चालकता कम होती है। दो चीज़ याद रखनी है, और हमें पता ही है तो कि सर प्रतिरोध ज़्यादा होगा तो अवरोध ज़्यादा उत्पन्न होगा, अवरोध ज़्यादा उत्पन्न होगा तो चालकता कम होगी। ठीक है बच्चों, यहाँ तक समझ में आ गया। अब नेक्स्ट चलते हैं कि सर जो प्रतिरोध होता है किसी भी चालक का वो किन किन कारकों पर निर्भर करता है। तो बच्चों एक कारक याद रखनी है। पहला जो कारक है वो अभी हमने देखा था कि चालक का प्रतिरोध चालक की लंबाई के समानुपाती होता है। लंबाई के समानुपाती मतलब समझ गए, यदि किसी चालक की लंबाई ज़्यादा है तो उस चालक का प्रतिरोध भी ज़्यादा होगा। सेकंड पॉइंट क्या है, किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती भी मैंने समझाया था ना, यदि अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल बच्चों ध्यान रखना ज़्यादा है तो प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। अब अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल क्या होता है बच्चों, देखो मैं दो चालक तार ले लेता हूँ, ठीक है, एक तो मैंने मोटा ले लिया और एक मैंने चालक तार बच्चों क्या ले लिया, पतला ले लिया, और दोनों की लंबाई क्या है, बराबर ही है। अब आपको देखना है कि किसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा, इस पॉइंट को याद रखना दूसरे वाले पॉइंट को, क्योंकि पहले वाला पॉइंट तो बराबर हो गया ना, दोनों की लंबाई बराबर है, तो लंबाई बराबर तो आपका हो गया सर प्रतिरोध बराबर रहेगा। लेकिन हमें यहाँ पे अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल भी देखना है, तो बच्चों ध्यान रखना पहले वाला जो तार है ये फर्स्ट वाला, इसका देखो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ज़्यादा है, ये सामने वाला देखो इस तरह से जो आपको दिख रहा है ना, ये सर्कल, ये वृत्त दिखाई दे रहा है। तो अभी मैंने क्या कहा था, नीचे देखो नीचे की तरफ ए आ रहा है, अर्थात अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ज़्यादा तो प्रतिरोध कम। और यहाँ पे जो दूसरा वाला आपका चालक तार है उसका देखो बच्चों अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल क्या है, कम है, तो उसका प्रतिरोध क्या होएगा, ज़्यादा। इसका मतलब यदि आपके पास में दो समान लंबाई के चालक तार है जिनमें से एक मोटा तार है एक पतला तार है, तो बच्चों ध्यान रखना पतले तार का प्रतिरोध ज़्यादा होता है। यदि आपके पास में दो समान लंबाई के चालक तार है, एक पतला है और एक मोटा है, तो बच्चों ध्यान रखना किसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा, पतले वाले का प्रतिरोध ज़्यादा होता है। तो ये जो दूसरा आपका पॉइंट वो यही कहना चाह रहा है कि किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। समीकरण एक व दो को एक साथ लिखो बच्चों, तो क्या आ गया, आर समानुपाती एल बटे ए। जैसे ही समानुपाती का चिन्ह हटता है तो बच्चों हमेशा क्या आता है, एक स्थिरांक आता है। तो यहाँ पे स्थिरांक क्या रहेगा, नियतांक क्या रहेगा, के। और इस के को ही बच्चों हम क्या कहते हैं, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहते हैं। तो बच्चों आपको एक प्रतिरोध का फॉर्मूला आ रहा होगा, आर बराबर के, ये हो गया आपकी लंबाई और ये क्या हो गया अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, और ये जो के आया ना बच्चों इसी को हम क्या बोलते हैं, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता। ये कब आया, जब हमने किसी चालक का जो प्रतिरोध उसकी निर्भरता देखी। निर्भरता हमने क्या देखा कि किसी भी चालक का प्रतिरोध तो उसकी लंबाई के समानुपाती होता है। एक हमने क्या देखा कि इस चालक का जो प्रतिरोध है उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दोनों ही आर आर है तो हमने दोनों को मिला के क्या लिख दिया, आर समानुपाती एल के तो समानुपाती है और अनुप्रस्थ काट क्षेत्र के व्युत्क्रमानुपाती है। जैसे ही बच्चों समानुपाती का चिन्ह हटाते थे यहाँ पे एक नियतांक किया गया और इसे ही के को ही हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता। देखो बच्चों नाम से पता लगना ना, विशिष्ट प्रतिरोध, अभी मैं इसकी परिभाषा बताऊंगा, बहुत सिंपल है कि विशिष्ट प्रतिरोध किसे कहते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ तक समझ में आ गया आप लोगों को। अब हम बात करते हैं विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता किसे कहते हैं।
देखो बच्चों हमने क्या कर लिया, एक चालक तार ले लिया, ठीक है ना, उसकी लंबाई मैंने क्या कर ली बच्चों, एक मीटर ले ली। लंबाई कितनी ले ली, एक मीटर। और इसका जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ये जो आपको नजर आ रहा है ना पाई आर स्क्वायर, ये भी मैंने कितना कर लिया, एक मीटर स्क्वायर ले लिया। अब बच्चों आपने जो चालक तार लिया ना जिसकी लंबाई एक मीटर है और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक मीटर स्क्वायर है, इसका जो प्रतिरोध है वही इसका क्या कहलाएगा, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहलाती है। तो बच्चों यहाँ समझ में आ गया कि विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता क्या होता है कि एकांक लंबाई तथा एकांक अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाले चालक के प्रतिरोध को ही हम क्या कहते हैं, उसका विश-, उसका विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहते हैं। तो देखो यहाँ जो हमारे पास फॉर्मूला आया था ना उसी से उसी में रख के देख लो आप, के बराबर हमारे पास में क्या हो गया, देखो विशिष्ट प्रतिरोध के बराबर क्या आ रहा है, R into A by L. देखो बच्चों ए क्या है यहाँ पे अनुप्रस्थ काट क्षेत्र, इसको ले लेते हैं हम एक मीटर स्क्वायर, एल को हम कितना लेते हैं एक मीटर, तो के बराबर क्या हो गया, आर हो गया ना। इसका मतलब सर चालक की लंबाई एक मीटर होनी चाहिए, अनुप्रस्थ काट क्षेत्र पर एक मीटर स्क्वायर होना चाहिए, तो उस चालक का जो प्रतिरोध है वही उसकी क्या हो गई, विशिष्ट प्रतिरोधकता हो गई। तो परिभाषा यहाँ समझ में आ रही होगी, इकाई लंबाई व इकाई अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले तार का प्रतिरोध ही उसका विशिष्ट प्रतिरोध या विशिष्ट प्रतिरोधकता कहलाती है। प्रतिरोधकता चालक की लंबाई व अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करती, यह केवल पदार्थ पर निर्भर करती है। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। कैसे देखो, अब आप कहोगे सर लंबाई पे क्यों निर्भर नहीं कर रही, आप कोई सा भी चालक तार ले लो, चाहे आप चांदी का ले लो, चाहे आप लोहे का ले लो, चाहे बच्चों आप तांबे का ले लो, विशिष्ट प्रतिरोध हमेशा कैसे निकालते हैं, आपने अगर तांबे का तार लिया तो आप सबसे पहले उसको एक मीटर लंबा लो, उसका जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्र कितना लोगे, एक मीटर स्क्वायर लोगे। अब उसका जो प्रतिरोध आप मापोगे ना वही उसका क्या हो गया, विशिष्ट प्रतिरोध हो गया। अब ये फिक्स हो गया। अब आप बच्चों उस कॉपर का जो है तांबे का तार उसको कितना ही बड़ा ले लो, उसका जो विशिष्ट प्रतिरोध है वो नहीं बदलने वाला, वो जितना भी आया है उतना ही रहेगा। तो आपको अब समझ में आ गया होगा कि सर हमेशा विशिष्ट प्रतिरोध कैसे निकालते हैं। किसी भी धातु का आप एक तार ले लो, वो एक मीटर लंबा होना चाहिए और उसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक मीटर स्क्वायर होना चाहिए, उसका जो प्रतिरोध है वही उसका क्या कहलाता है, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाता है। अब आप चालक तार कितना ही मोटा ले लो, कितना ही पतला ले लो, उसकी लंबाई चाहे आप कितनी ले लो, उसका विशिष्ट प्रतिरोध नहीं बदलने वाला। कब बदलेगा, जब आप कॉपर की जगह या तांबे की जगह बच्चों क्या यूज़ करोगे, कोई दूसरा धातु यूज करोगे, तब आपका विशिष्ट प्रतिरोध बदल जाएगा। इसलिए ध्यान रखना, प्रतिरोधकता का मान चालक की लंबाई और अनुप्रस्थ काट क्षेत्र पर निर्भर नहीं करता, यह केवल उस पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है कि आपने कौन से पदार्थ का चालक लिया है। अब आता है बच्चों विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का मात्रक। देखो बच्चों इसी फॉर्मूले से निकालेंगे, हमारे पास में के बराबर क्या आ रहा है, R into A by L.
आर क्या है बच्चों? प्रतिरोध। प्रतिरोध का मात्रक अभी हमने क्या देखा था? ओम। आपको पता है क्षेत्रफल बच्चों क्या होता है? मीटर स्क्वायर। लंबाई क्या होती है बच्चों? मीटर। देखो बच्चों, एक मीटर से एक मीटर कट गया तो हमारे पास में विशेष प्रतिरोध का मात्रक क्या आ गया? ओम इंटू मीटर। बच्चों याद रखना है ओम इंटू मीटर। किसी भी चालक का जो विशेष प्रतिरोध या प्रतिरोधकता होती है उसका ऐसा ही मात्रक या मात्रक क्या होता है बच्चों? ओम इंटू मीटर। याद रखना बच्चों। और प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? केवल ओम। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है।